विल्कम बैक मैंना नित्य वारी टेनर और मोटिवेशनल स्पीकर आज इस वीडियो में हम डिसक्स करें सक्सेसिव डिसकाउंट के बारे में क्या होता है सक्सेसिव डिसकाउंट यह और एक टीचर अपनी पूरी 30-40 बच्चे क्लास में कैसे इस टॉपिक को इंडियूस करें इससे की बच्चे उनसे बहुत ही अच्छे से कनेक्ट हो सके और इस टॉपिक को काफी अच्छे से वो समझ भी सके एक बर मैं मौल घूमने गया हुआ था मैं पास कोई काम नहीं था तो मैं सुछा चलो मौली घूम लेते हैं और वहीं पर मेरे एक शूडिन मेल गौरब आम यार मेरे पास इतने पैसे नहीं है काफी ब्रैंडेट शर्ट है काफी महंगी भी होगी मैं तो नहीं लेने वाला आप ही ले लो तो उसने का सर महंगी छोड़िये काफी अच्छे दाम पर चल रही है मैंने का क्या है उस पर क्या सर फ्री है आप तो उसने का 50% प्लस 50% डिस प्लस 50% 100% के बराबर होता है और यह फ्री हो जाता है क्यांगा सर आपको नहीं पता पर मुझे पता है मैंने का अच्छा ठीक है अगर आपको पता है शर्ट भी काफी अच्छी है आप जाके ले लो चाहो तो तो उसने का सर बिलकुल ले लुँआ आपकी वोजे प्लस 50% डिसकाउंट मैंने तो फ्री समझा और मैं तो उठा के रख के लेके चला गया अब सिक्यर्टी वाले को समझ में आ गया यह कि इस टाइप को बंदा है और इसके साथ क्या होना चाहिए अब उस रूम में उनके साथ क्या किया गया है क्या हुआ है मेरे को तो नहीं पता है तो बाहर जेम में हाट डालके खड़ा था चुप चाप अब जो भी हुआ आप डारेक्ली उसी ज़िजा के पूछ ली लेगा तो आज के इस टापिक में हमें यही समझना है कि जब एक के साथ कई सारे डिसकाउंट्स ओफर होते हैं तो वो एक्चिल में होते कितने के बराबर हैं गौरण ने यही गलती की गौरण ने 50% को 50% के जब सम किया तो 100% के सम के बराबर हो समझ लिया यहाँ पर समझना है कि अर्थमेटिक सम नहीं होते ही है जब कई सारे डिसकाउंट्स ओफर होते हैं तो उनका सम निकालने का तरीका अलग होता है तो आएए देखते हैं क्या होने वाली है इसकी एक्चिल वैली तो आज हमारा टॉपिक यही होने वाला है कि जब एक के साथ कई सारे डिसकाउंट्स ओफर होते हैं तो वो एक्चिल वो किसके बराबर होते हैं गौरम ने जो गलती की कि 50% प्लस 50% को 100% मान बेठा जो कि हमें पता है वो 100% के बराबर नहीं होता है डिसकाउंट के केस में कभी percentage का सम अर्थमेटिक सम के बराबर नहीं होता है इनका सम निकालने का तरीका अलग होता है हमें यही समझना है कि 50% प्लस 50% डिसकाउंट 100% के बराबर नहीं होता है तो किसके बराबर होता है यहाँ पर देखने वाली बात यह है, कि यहाँ पर दो discount offer होने, discount 1, discount 2, हमें एक एक करके दोनों को अपने question में apply करना होगा, समझना है कि हमेशा discount apply होता है MRP पे, तो MRP of shirt हम मा लेते हैं 100 rupees, तो हमें देखना है, पहला discount हम 50% को MRP के उपर apply करेंगे, 50% होता है half, किसी भी number का half, 50% हमें discount बलना है, यानि minus करना है, तो 50% of 100, 100 का 50% यानि 100 का half, इसमें 100 का half minus करेंगे, यानि 50% यानि 50 ही, 100 का half होता है 50, 50 minus करेंगे, हमारी पास value आएगी 50 rupees, क्या यही हमारी selling price है, नहीं, अभी हमने पहला discount offer किया है, अभी एक discount देना हमें बाकी है, तो अब जो second discount है, वो हम second MRP पर apply होगा, जो हमारी second MRP आ चुकी है, उस पर apply होगा, यानि 50 का 50%, तो 50 का 50% होता है 25, 50 का half होता है 25, अब हमको second discount apply करते हुए, इसमें से 25 minus करना होगा, क्यों, क्योंकि 50 का 50% होता है 25, 50 में से 25 minus करेंगे, value आएगी हमारी 25 rupees, तो यहाँ पर 25 आया है, यही हमारी selling price है, क् अब हमारे पास कोई और discount नहीं है, तो यह हमारी selling price होगए, देखिए, shirt थी 100 rupees की, हमको pay करना पढ़ रहा है 25 rupees, यहाँ पर shirt free नहीं हुई, क्यों, क्योंकि गौर्ण ने यही गलती की, दोनों को sum करके उसने 100% समझा, लेकिन free नहाँ करके उसको 25 रुपे देना चाहिए था, इसलिए वो security वाले से mark आया, अब देखिए यहाँ पर, तो discount एक्चुल हो किसके बराबर हुआ, तो देखना यह है, कि discount निकानने का जो formula होता है, वो होता है MRP minus selling price, तो MRP हमने 100 मानी थी, और selling price हमारी 25 है, तो इन दोनों को अगर हम minus करते हैं, तो value आती है 75, 100 ही माना था हमन तो 100 का 75 यानि 75% ही होता है, तो यानि 50 plus 50% discount हमारा 100% ना हो करके 75% discount के बराबर हो रहा होता है, इस वीडियो के थरो हमने यह देखा, कि अगर हम successive discount जिसे topic को अगर बच्चे को बीच में story से उतारते हैं, तो बच्चे उस topic को easily absorb कर पाते हैं, इतना ही नहीं, इस story से बच्चो बहुत मजबूत होता है, और फिर वो typicals या typical question को भी easily solve कर पा रहे होते हैं, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आपकी responsibility बनती ही कि इस वीडियो को आप maximum to maximum लोगों तक share करिये, क्योंकि आज कल हो क्या गया है, कि जो भी बच्चों को पढ़ाना चाह रहा है, या बच्चों के mind में enthusiasm level maintained रहता है, और वो easily हर चीज को absorb करने में लगे रहते हैं, और फिर चाहे एक गंटे class हो, चाहे शे गंटे class हो, बच्चे जब hall से बाहर आते तो बच्चों को यह नहीं लगता कि हम school में class करके आएं, उनको लगता है कि हम फिर theater hall में पढ़के आएं, और अगर आपने teacher नहीं है, और अपने career को ऐसे teacher establish करना चाहते हैं, तो अभी career board line number पे call, और हमारे executive आपको English में interview दिने की training देंगे, interview के question answers भी आपको prepare कराये जाएंगे, written test ली आपको study material प्रोवाइड किया जाएगा, और साथ में आपको demo video भी प्रोवाइड किया जाएगा, आ आपको multiple school में interview की facility प्रोवाइड की जाएगी, और 100% placement guarantee के साथ आपको आपके dream school में place भी किया जाएगा,